आपके पास रेडमी या फिर रियलमी या पोको कोई भी स्मार्टफोन है, उसके जो मोबाइल की जो टच है वो ऑटोमेटिक वर्क कर रही है, आप कुछ कर भी नहीं रहे हैं और ऑटोमेटिक चल रही है। आप बैक वाली बटन अपने आप काम कर रही है, इस तरीके से मिनिमाइज वाली भी कर रही है और इस तरीके से रिसेंट वाली भी कर रही है। ये ऑटोमेटिक इस तरीके से मैं उंगली से कर रहा हूँ, लेकिन आप नहीं कुछ कर रहे होंगे, लेकिन ये ऑटोमेटिक वर्क कर रही होगी। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, देखो आपको कहीं पर भी नहीं जाना है, बस आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। हंड्रेड परसेंट इसका सॉल्यूशन इस वीडियो में आपको देने वाला हूं, तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। मोबाइल आपका कोई भी हो, हर मोबाइल में ये ट्रिक काम करेगी, ठीक है। तो सबसे पहले इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मैं आपके लिए नई वीडियो लेके आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपके फ़ोन में चला जाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं। देखो आपको जब भी ये प्रॉब्लम हो तब आपको क्या करना है। देखो आप सोच रहे होंगे कि मैं कुछ भी टच कर रहा हूँ ऑटोमेटिक हो ही रहा है, तो आपको अपने फ़ोन का जो पावर वाला बटन है, ठीक है, और वॉल्यूम डाउन वाला, इसे आप कम से कम ग्यारह सेकंड तक दबा के रखेंगे, ठीक है, और आपका मोबाइल ऑटोमेटिक ऑफ होगा, ठीक है, तो उससे सही हो जाती है ये प्रॉब्लम, ठीक है, हंड्रेड परसेंट उससे सही हो जाती है। लेकिन आपको खुदा ना खास्ता फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है। देखो अपने मोबाइल को जो पावर वाला बटन होता है ये वाला, इसे आप कस के दबाएंगे दबाएंगे, ठीक है, दबाएं दबाने के बाद आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर देना होगा, ठीक है। रीस्टार्ट करेंगे आपका फ़ोन ऑटोमेटिक फिर से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो तब ट्रिक काम करेंगी जब आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक टच मान नहीं रही, ऑटोमेटिक चल रही है, ठीक है, तो आपको ये करना है, ठीक है। ये प्रॉब्लम आती क्यों है, आप अपने फ़ोन में ज़्यादा गेमिंग करते हैं तो सॉफ्टवेयर में थोड़ा इशू आ जाता है, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट क्या करना है, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर जैसे ही आप जाएंगे, ठीक है, वैसे टच ऑटोमेटिक काम कर रही है तो जा सकते हैं, तो आप जा सकते हैं। ये दो काम करके जो मैंने पहले आपको बता दिए हैं, पावर वाला और वॉल्यूम डाउन वाला, दोनों दबा के रखें ग्यारह सेकंड तक, और उसके बाद आप अपने फ़ोन का जो पावर वाला बटन है उससे आप लॉन्ग प्रेस करके रखें, मोबाइल को रीस्टार्ट कर देंगे, ठीक है। कुछ भी डिलीट नहीं होगा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सबसे पहले आप जो घबराहट आपको हो रही है वो निकाल दीजिए दिमाग से बाहर, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे देख सर्च करना है, ऊपर ही सेटिंग का सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट, यहाँ आप डालेंगे सॉफ्टवेयर अपडेट, तो सॉफ्टवेयर अपडेट आपको अपने फ़ोन को कर लेना होगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे उससे आपकी problem hundred one percent solve हो जाएगी, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर से इशू होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, किसी किसी फ़ोन में क्या करते हैं, बहुत से लोग क्या करते हैं, उस फ़ोन की स्क्रीनिंग है दूसरे फ़ोन पे कास्टिंग कर लेते हैं, ठीक है। यानी कि बहुत से लोग कर लेते हैं ये काम, जो घोस्ट अकाउंट होते हैं उनमें जाके कर लेते हैं। तो आपको ये देखना है कि आपका फ़ोन है वो घोस्ट अकाउंट में तो नहीं, मतलब किसी ने दूसरे ने आपकी स्क्रीन को अपने फ़ोन में के अंदर कस्टमाइज़ कर लिया हो, ठीक है। किसी किसी में ये हो जाता है, ठीक है। तो वो आपको ये यदि लगे तो फ़ोन को अपनों को सबसे पहले आप हार्ड रीसेट कर दीजिए, उसके बाद सारी चीज़ें हट जाएंगी, ठीक है। उसके बाद आपकी कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। तो यही सॉल्यूशन है और कोई भी सॉल्यूशन नहीं जो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।